दोस्तों, गरीबी का कारण बनती हैं ये चीजें, भूल कर भी ना रखें घर में। Vastu shastra का हमारे जीवन में गहरा प्रभाव पड़ता है। कौन सी चीज कहाँ रखनी चाहिए, घर में किन चीजों को नहीं रखना चाहिए या फिर घर का निर्माण किस तरह का होना चाहिए, यह सभी चीजें वास्तु में बताई गई हैं। कई बार घर के अंदर कई ऐसी चीजें लगी रहती हैं जो अशुभता व नकारात्मकता लाती हैं, जिससे न केवल परिवार की सुख शांति खत्म होती है बल्कि धन संबंधी समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। वास्तु में घर से जुड़े सभी कार्यों को करने से तरक्की करने के तरीके बताए गए हैं। आज हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका घर में होने से कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है और वास्तु दोष लगता है। ऐसी चीजें नकारात्मक ऊर्जा के साथ साथ धन की हानि का कारण बनती हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसी कौन सी चीजें हैं आपके घर में तरक्की के सारे रास्ते बंद कर देती हैं। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो आज से इन्हें सुधार लें। तो नंबर 1 है दोस्तों, नल से टपकता हुआ पानी। Vastu shastra के अनुसार पानी धन का प्रतिनिधित्व करता है। अक्सर देखने को मिलता है कि कुछ लोगों के घर में नल से पानी टपकता रहता है, साथ ही घर की दीवारों में भी नमी रहती है, जो वास्तु में अच्छा नहीं माना जाता। जिस घर में ऐसी स्थिति रहती है वह माता लक्ष्मी का वास नहीं होता, जिसकी वजह से परिवार के सदस्यों को आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए घर के नलों को हमेशा सही रखें और दीवारों पर किसी भी प्रकार की नमी ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें। नंबर 2, घर में पड़े टूटे बर्तन व कांच राहु का प्रतीक होता है, जो मानसिक पीड़ा व आर्थिक नुकसान करते हैं। साथ ही घर में किसी दीवार पर दरारें भी देखने को मिल जाती हैं। ये सभी चीजें वास्तु दोष का कारण बनती हैं। इसलिए घर में अगर टूटे बर्तन व कांच रखे हैं तो उनको तुरंत घर से बाहर निकाल देना चाहिए और घर की दीवारों पर दरारें हैं तो उनको सही करवा लेना चाहिए। ऐसा करने से घर का वास्तु बना रहता है और जीवन में तरक्की आती है। वास्तु के अनुसार घर में अक्सर छत या फिर किसी कोने में पक्षी का घोंसला दिख जाता है, जो वास्तु के अनुसार गरीबी को आमंत्रित करता है। अगर किसी पक्षी का अंडा टूट जाए तो यह निकट भविष्य में आर्थिक चुनौतियों का कारण बनने का संकेत है। ऐसे में कबूतर या अन्य पक्षी का घर में घोंसला नहीं बनाने देना चाहिए। लेकिन अगर घोंसला घर की चार दीवारी के बाहर हो तो इससे कोई परेशानी नहीं होती। जाल व कबाड़ भी घर में नकारात्मक ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत माना जाता है। जिन घरों में हर रोज साफ सफाई रहती है वह मां लक्ष्मी का वास होता है। घर में अगर कुछ चीजें ऐसी हैं जो मरम्मत की मांग करती हैं तो उनको सही करवा लें या फिर उन्हें घर के बाहर कूड़ेदान में फेंक दें। साथ ही मकड़ी के जाल को भी तुरंत हटा दें। माना जाता है कि जाल न सिर्फ वित्तीय स्थिति को प्रभावित करते हैं बल्कि किसी भी कार्य या गतिविधि को रोकते हैं, इसलिए कबाड़ और जाल को हमेशा हटाते रहना चाहिए। वास्तु शास्त्र के अनुसार फटे जूते चप्पल संबंध शनि से माना जाता है और फटा हुआ जूता घर में रखने से वह शनि के नकारात्मक प्रभाव को बढ़ाता है। वहीं बंद घड़ी घर की प्रगति को रोकने की सूचक है और इसको घर में रखने से धन की हानि होती है। अगर आपके घर में बंद पड़ी घड़ी या फिर फटे हुए जूते चप्पल रखे हुए हैं तो उनको भी घर से बाहर कर देना चाहिए। ऐसा करने से वास्तु दोष के साथ साथ शनि दोष से भी मुक्ति मिलती है। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको काफी कुछ समझ आ गया होगा। अगर आप भी ऐसी गलती करते हैं तो आज ही इन्हें सुधार लें। साथ ही सच्चे मन से नीचे कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिख दें, जिससे कि आपकी हर मनोकामना पूरी हो। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।